Ojal kitchen में आपका स्वागत है। आज हम गाजर के बारे में बात करेंगे जो बहुत पौष्टिक है और विटामिन ए, सी, के और पोटासियम से भरपूर है। यह आंखों का स्वास्थ्य सुधारता है क्योंकि विटामिन ए दृष्टि को बचाता है। गाजर में फाइबर की उच्च मात्रा होती है जो पाचन को बेहतर बनाता है और वजन घटाने में मदद करता है। गाजर में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स भी बीमारियों से बचाते हैं और वजन घटाने में मदद करते हैं। गाजर वजन कम करने के लिए एक अच्छा भोजन है क्योंकि इसमें बहुत सारे फाइबर और कम कैलोरी है। गाजर आपको लंबे समय तक भरा हुआ रखने में मदद करता है, जो आपको कम खाने और वजन कम करने में मदद करता है। आंखों की स्थिति में सुधार। विटामिन ए, जो आंखों के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है, का एक समृद्ध स्रोत गाजर है। रेटिना, प्रकाश देखने के लिए जिम्मेदार विटामिन ए आवश्यक है। आंखों की रोशनी में सुधार, मोतियाबिंद और धब्बेदार अध पतन जैसी आंखों की समस्याओं को कम करने में गाजर का सेवन मदद कर सकता है। प्रतिरक्षा को बढ़ाता है। गाजर विटामिन सी का एक अच्छा स्रोत है, जो एक एंटीऑक्सीडेंट है जो शरीर की प्रतिरक्षा को मजबूत करता है। विटामिन सी शरीर को संक्रमण से लड़ने और घावों को ठीक करने में मदद करता है। हृदय स्वास्थ्य में सुधार। गाजर फाइबर और पोटेशियम का एक अच्छा स्रोत है, जो दोनों हृदय के लिए आवश्यक हैं। पोटेशियम रक्तचाप को कम करता है और फाइबर कोलेस्ट्रॉल और हृदय रोग के जोखिम को कम करता है। गाजर में विटामिन ए और बीटा कैरोटीन की भरपूर मात्रा होती है, जो त्वचा के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। विटामिन ए त्वचा को स्वस्थ और चमकदार बनाए रखने में मदद करता है, जबकि बीटा कैरोटीन त्वचा को यूवी किरणों से बचाता है। गाजर में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कैंसर कोशिकाओं का विकास और प्रसार रोक सकते हैं। स्तन कैंसर, कोलोरेक्टल कैंसर और प्रोस्टेट कैंसर के विकास का खतरा कम हो सकता है अगर आप गाजर खाते हैं। गाजर में एक एंटीऑक्सीडेंट बीटा कैरोटीन पाया जाता है, जो मस्तिष्क कोशिकाओं को बचाने में मदद कर सकता है और उम्र से संबंधित मस्तिष्क क्षय को रोक सकता है। गाजर का सेवन करना भी अल्जाइमर रोग और पार्किंसन रोग जैसी न्यूरोडिजेनरेटिव बीमारियों का खतरा कम कर सकता है। गाजर में घुलनशील फाइबर की बहुतायत होती है, जो रक्त शर्करा को नियंत्रित करने में मदद कर सकती है। मधुमेह से पीड़ित लोगों के लिए गाजर एक अच्छा भोजन है। गाजर में बहुत सारे फाइबर हैं जो पाचन के लिए अच्छे हैं।
फाइबर पाचन तंत्र को स्वस्थ रखने और कब्ज को दूर करने में मदद करता है। इम्यूनिटी बढ़ाता है। अस्थि की गुणवत्ता में सुधार। गाजर में अच्छी मात्रा में विटामिन के होता है, जो अस्थि स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। विटामिन के रक्त थक्के को रोकने और हड्डियों की घनत्व को बढ़ाने में मदद करता है। ऑस्टियोपोरोसिस जैसे हड्डियों के रोगों का खतरा कम करने में गाजर का सेवन मदद कर सकता है। गाजर एक स्वादिष्ट और पोषक सब्जी है, जिसमें कई स्वास्थ्य लाभ हैं। गाजर, हालांकि, कुछ लोगों को कुछ बुरा भी लग सकता है। शरीर में बीटा कैरोटीन नामक एक यौगिक गाजर से विटामिन ए बनाता है। विटामिन ए त्वचा के लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन बहुत अधिक कैरोटीन खाने से त्वचा पीली या नारंगी हो सकती है, जो कैरोटेनॉइड गाउट कहलाता है। यह आम तौर पर अस्थायी है और कोई स्वास्थ्य समस्या नहीं पैदा करता है। गाजर में घुलनशील फाइबर बहुत होते हैं। गाजर खाने से कुछ लोगों को गैस, ऐंठन और दस्त हो सकते हैं। यदि आपको ये समस्याएं होती हैं तो गाजर को कम मात्रा में खाएं या इसे उबालकर या पकाकर खाएं। गाजर कुछ लोगों को एलर्जी कर सकता है। डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें अगर आप गाजर खाने के बाद किसी भी प्रकार की त्वचा की प्रतिक्रिया, सांस की तकलीफ या गले में खराश का अनुभव करते हैं। प्रतिरोधी स्टार्च नामक एक प्रकार का फाइबर गाजर में पाया जाता है। प्रतिरोधी स्टार्च आंतों में बैक्टीरिया द्वारा किण्वित होता है और पाचन तंत्र में नहीं टूटता है। प्रतिरोधी स्टार्च से कुछ लोगों को पेट में गैस और ऐंठन हो सकते हैं। गाजर में ऑक्सालेट और फाइटिक एसिड दो यौगिक होते हैं। कुछ खनिजों के अवशोषण को ये यौगिक रोक सकते हैं। यदि आप जिंक, आयरन या कैल्शियम की कमी से पीड़ित हैं, तो गाजर का अधिक से अधिक सेवन न करें।